जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्मार्ट स्टडी यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। राजस्थान पुलिस 2022 का जैसा कि आपको पता है कि 13 मई से एग्जाम शुरू है, तो टॉप 25 क्वेश्चन जो पूर्व परीक्षाओं में पूछे गए हैं वो हम आपके लिए लेके आया हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे तरीके से क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कीजिएगा और कितने क्वेश्चन करेक्ट होते हैं ज़रूर बताइएगा। मैं एक इन्फॉर्मेशन दे दूँ, जितने भी क्वेश्चन मैं यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ सारे प्रीवियस ईयर एग्जाम के हैं। कुछ पूछे गए एसआई के पेपर में, कुछ पटवार में पूछे गए, कुछ रीट के पेपर में पूछे गए, कुछ एसआई में पूछे गए और कुछ आरएस में पूछे गए। इस टाइप के क्वेश्चन कुछ एसीएफ के एग्जाम में पूछे गए तो मैं लेके आया हूँ। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, इनको अटेम्प्ट कीजिएगा और कितने करेक्ट होते हैं कमेंट में लिख के जरूर बताइएगा। सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि कछवाहा राजवंश के अधोलिखित शासकों को काल क्रम के अनुसार आपको व्यवस्थित करना है कि कौन-कौन से शासक कछवाहा वंश से संबंधित हैं और उनका कालक्रम सही कौन सा वाला है। आप सभी को बहुत अच्छे तरीके से पता है कि पहले नंबर पर जो आएंगे यहाँ पे वो कौन आएंगे, भगवंत दास। भगवंत दास के बाद आने वाले कौन से, मान सिंह। मान सिंह के बाद आएंगे कौन, भाव सिंह, और उसके बाद आएंगे कौन, जय सिंह। तो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ ये व्यवस्थित क्रम में लगे हुए हैं, तो correct option option number first होगा। आजकल इस प्रकार के क्वेश्चन का पैटर्न बहुत ज़्यादा चल रहा है, तो आप अच्छे तरीके से ध्यान रखिएगा कौन-कौन से इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है। तो आपको बहुत अच्छे तरीके से पता है कि लूनी और जवाई का जो बेसिन है वो गोडवाड़ प्रदेश के नाम से जाना जाता है, बिल्कुल करेक्ट सुमेलित है। अगला है कि चंबल बेसिन उत्खात भूमि और उत्खात स्थलाकृति के लिए दोस्तों जाना जाता है, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। माही बेसिन के अंतर्गत छप्पन का मैदान आता है, जो बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ के बीच में जो छप्पन नदी नालों या गांवों का जो समूह है छप्पन का मैदान कहलाता है। और बनास बेसिन जो दिया हुआ है वो बांगड़ है, जो कि गलत दिया हुआ है। तो आपको ध्यान रखना है कि बनास बेसिन बांगड़ से सम्मिलित नहीं है, तो ये गलत सुमेलित था, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि 1948 में चार राज्यों को जोड़कर मत्स्य संघ का निर्माण किया गया। आपको पता है के एम मुंशी जी के कहने पर यह कार्य किया गया था, तो आपको ध्यान रखना है मत्स्य संघ ये नाम रखा गया था। तो 1948 में राजस्थान का एकीकरण प्रारंभ होता है उस समय आपको पता है, और सिंपल ट्रिक से भी याद रख सकते हैं कि A B C D, Alwar, Bharatpur, Karauli और धौलपुर, इन चार को मिला के मत्स्य संघ का गठन किया गया था। तो अलवर, भरतपुर, धौलपुर और करौली आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4। इसको ध्यान रखिएगा, ये भी एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है दोस्तों। अगले क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी योजना राजस्थान सरकार के द्वारा प्रायोजित है। तो आपको ध्यान रखना है राजस्थान सरकार के द्वारा है महात्मा गांधी जन भागीदारी विकास योजना। कौन सी योजना है? महात्मा गांधी जन भागीदारी विकास योजना। एग्जाम्स में योजनाओं से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है। मैंने इस, आ, आ, ये पेपर डिस्कस किया था सहायक जनसंपर्क अधिकारी का, उस पेपर में लगभग आठ योजनाएँ आपसे पूछी गई थी, तो इसके बारे में ध्यान रखिएगा। इस प्रकार की योजनाएँ चल रही है और मैं रोज जो करंट अफेयर की क्लास लेके आ रहा हूँ दोस्तों, उसके अंतर्गत आपको पता होगा <clears throat> ये उसमें भी योजनाएँ मैं इंक्लूड करके लाता हूँ। राजस्थान के निम्न तापीय बिजली घरों में से किसकी प्रस्तावित क्षमता सर्वाधिक है? जब ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था तो छबड़ा ताप विद्युत घर की जो जो ये थी वो सर्वाधिक है, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। कभी क्वेश्चन आए तो ध्यान रखिएगा, छबड़ा बारह वाला जो क्षेत्र है वहाँ की ये बात हो रही है। अगला क्वेश्चन है, माही बजाज सागर परियोजना किन राज्यों की संयुक्त है? तो माही नदी हमें पता है कि मध्य प्रदेश से आती है, राजस्थान में प्रवेश करती है इस टाइप से, और उसके बाद गुजरात वाले क्षेत्र में चली जाती है। तो माही बजाज सागर परियोजना जो है वो आपको ध्यान रखना है कि राजस्थान और गुजरात की सम्मिलित परियोजना है, तो राजस्थान और गुजरात यहाँ पे करेक्ट आंसर होने वाला है। ऑप्शन नंबर टू आपका यहाँ पे सही उत्तर होगा दोस्तों। अगले क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा रिको के द्वारा एग्रो फूड पार्क स्थापित नहीं किया गया है? तो रिको के द्वारा आपको ध्यान रखना है जयपुर में स्थापित नहीं किया गया है। तो कोई भी जब ये पहली बार क्वेश्चन देखेगा तो मानेगा जयपुर में तो पक्का स्थापित किया ही गया होगा। जयपुर यहाँ पे करेक्ट आंसर होने वाला है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। कोटा, जोधपुर और श्री गंगानगर में स्थापित किया गया है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में सेज के विकास के लिए निम्न में से कौन सी एक केंद्रीय प्रमुख एजेंसी जो है वो मानी गई है? तो ये कौन सी वाली है? रिको है दोस्तों। कौन सी है? राजस्थान इंडस्ट्रियल कॉरपोरेशन जो है वो है, इसको ध्यान रखिएगा। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है। अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि निम्नलिखित में से कौन सी राजस्थान की बकरी की प्रसिद्ध नस्ल है? वैसे बकरी की नस्ल है, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि बकरी की प्रसिद्ध नस्ल कौन सी वाली है, आपको ध्यान रखना है कौन सा, तो जखराना जो है वो बकरी की प्रसिद्ध नस्ल मानी जाती है, इसके बारे में ज़रूर ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट और एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है, इसको ध्यान रखिएगा। जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन से वाक्य सही है? राजस्थान की 24.9 प्रतिशत जनसंख्या जो है वो कहाँ पे रहती है? नगरों में, बिल्कुल करेक्ट है। जबकि पिचहत्तर पॉइंट एक प्रतिशत जनसंख्या कहाँ पे रहती है? तो ध्यान रखिएगा ग्रामीण क्षेत्र में। राजस्थान के शहरी क्षेत्र का लिंगानुपात 914 है, बिल्कुल करेक्ट है। राजस्थान में अधिकतम बाल लिंगानुपात ब से बाल और ब से कौन सा? बांसवाड़ा, ध्यान रखिएगा कहाँ पे? बांसवाड़ा में। राज्य में 2001 से 2011 के बीच जनसंख्या घनत्व 35 व्यक्ति वर्ग किलोमीटर जो है बढ़ोतरी हुई, बिल्कुल करेक्ट है। 2001 की जनगणना के अनुसार जो जनघनत्व था वो एक सौ पैंसठ था और बाद में जो है अभी कितना बढ़ गया है तो 200, तो टोटल वृद्धि कितनी हुई है 35 की। तो पहला भी सही है, दूसरा भी सही है, तीसरा भी सही। अब आपके एग्जाम में ये चार क्वेश्चन है और ये अलग तरीके से आर एस प्रीलिम्स 2018 के पेपर में पूछा जा चुका है। तो ये चार हैं और इन चारों के बारे में आपको ध्यान रखना है कि करेक्ट कौन सा होगा। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है वो आपका सही उत्तर यहाँ पे होने वाला है, इसको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का निम्नलिखित में से कौन सा नगर भारत सरकार के सोलर सिटी विकास कार्यक्रम का हिस्सा नहीं है? तो वो उदयपुर नहीं है। कौन सा नहीं है दोस्तों? उदयपुर सोलर सिटी कार्यक्रम का हिस्सा नहीं है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, बानगढ़ और सीरावास जो है वो श्रेणियां स्थित है। तो कहाँ पर स्थित है? आपको ध्यान रखना है बानगढ़ जो है वो अलवर में है, तो उत्तरी अरावली का जिला आता है कौन सा? अलवर वाला। तो उत्तरी अरावली जो है वो सही उत्तर होगा कि बानगढ़ व शीरावत श्रेणियां जो है वो स्थित है तो कहाँ पे? उत्तरी अरावली में। अगले क्वेश्चन की बात करें तो निम्नलिखित में से कौन से लोक नृत्य में किसी वाद्य यंत्र का प्रयोग नहीं होता है? आपको ध्यान रखना है वालर जो गरासिया जनजाति के द्वारा किया जाता है उसमें वाद्य यंत्र का प्रयोग नहीं होता है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें तो निम्नलिखित दुर्गों में से यूनेस्को ने विश्व विरासत स्थल घोषित किया है, बताओ किसको किया था? हम सभी को पता है आहू और कालीसिंध नदियों के संगम पर बना हुआ दुर्ग कौन सा? गागरोन। आपको ट्रिक तो पता होगी कौन सी, तो आम, गाजर और चीकू वाली कौन सी है? आम, गाजर और चीकू, इसको ध्यान रखिएगा काफी ज्यादा। कुंभलगढ़, चित्तौड़, उसके बाद गागरोन, आमेर फोर्ट, ये ध्यान रखना है। उसके बाद जैसलमेर और रणथंभौर, ये ध्यान रखिएगा। तो कौन सा 2013 में सुमेलित किया गया था और गागरोन यहाँ पे सही उत्तर इस प्रश्न का अपना होने वाला है। अगला क्वेश्चन, सीकर, झुंझुनू और नागौर जिले राजस्थान की कौन सी कृषि जलवायु पेटी के अंतर्गत आते हैं? आपको ध्यान रखना है अंतःस्थलीय अपवाह के अंतर्वर्ती मैदान क्षेत्र के अंतर्गत ये आते हैं। तो अंतःस्थलीय अपवाह के अंतर्वर्ती मैदानी क्षेत्र आपका सही उत्तर होने वाला है। ये प्रश्न फिर रिपीट होगा और बहुत सारे दोस्त इसको गलत करेंगे, ये भी ध्यान रखिएगा, इसलिए अच्छे तरीके से ध्यान रखिएगा इन प्रश्नों को, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके बारे में ध्यान रखना है। निम्नलिखित में से कौन सा राजप्रसाद चितर पैलेस के नाम से विख्यात है? तो उम्मेद भवन पैलेस जो है वो चितर भवन पैलेस के नाम से विख्यात है, इसको ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जयपुर प्रजामंडल के अध्यक्ष कौन थे? आपको ध्यान रखना है कौन सा, तो हीरालाल शास्त्री जी जो थे वो भारत छोड़ो आंदोलन 1942 के समय जयपुर प्रजामंडल के अध्यक्ष के रूप में कार्य कर रहे थे। सही कूट सुमेलित करना है कौन सा करेक्ट है, आपको ध्यान रखना है जसनाथ जी कौन सा कतेरिया सर बीकानेर करेक्ट होगा, जीर्ण माता रेवासा सीकर करेक्ट होगा, जाम्बोजी और शीतला माता है, शीतला माता चाकसू की है, तो जसनाथ जी का ए का फोर, तो ए का फोर हमें किसमें दिख रहा है फर्स्ट में। उसके बाद डी का हमने जो मैच किया था वो कौन सा है फर्स्ट, तो डी का फर्स्ट, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट। मैंने लैब असिस्टेंट के पेपर में भी इसको डिस्कस किया है, तो ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन बार बार रिपीटेशन में आ रहा है एग्जाम में, इसको जरूर ध्यान रखना है। प्रसिद्ध भरतहरी का मेला कब आयोजित, कहाँ पे आयोजित होता है? तो भरतहरी का मेला अलवर जिले में आयोजित होता है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है अली बख्शी ख्याल कौन से क्षेत्र में प्रचलित है? तो लच्छी राम जी प्रवर्तक आपको पता होगा, अलवर क्षेत्र में ये प्रचलित माना जाता है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन की बात करें, अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में कोटा महाराव की सहायता के लिए किस राज्य की सेना ने सैनिक सहायता भेजी थी? करौली के शासक थे कौन? मदन पाल जी का नाम सुना होगा, तो उन्होंने सहायता भेजी थी। मारवाड़ रा परगना री विगत का लेखक किसको माना जाता है? तो मुहणोत नैणसी को मारवाड़ रा परगना री विगत का लेखक दोस्तों माना जाता है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट अगला प्रश्न और एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है। बड़ला सोलर पार्क हमें पता है फलोदी जोधपुर, तो ए का ऑप्शन नंबर फोर सुमेलित है।
उसके बाद पवन ऊर्जा परियोजना जो है वो देवगढ़ प्रतापगढ़, तो सी का जो है वो कौन सा है, सेकेंड वाला है। तो ए का फोर और सी का सेकेंड वाला किसमें है, ऑप्शन नंबर टू में दिख रहा है, ए का फोर और सी का सेकेंड, बाकी मैच नहीं हो रहा है। तो आपका correct answer option number two होने वाला है, इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा। दो से आपका आंसर आसानी से यहाँ पे दोस्तों निकल रहा है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किशन बाग एवं एक नवनिर्मित रेगिस्तानी पार्क है, ये ध्यान रखना है जयपुर। ये पहले लगभग 2016 की परीक्षा में पूछा गया था और फिर से इन्होंने वीडियो के पेपर में इस प्रश्न को फिर से रिपीट मार दिया था। ध्यान रखिएगा प्रश्न रिपीट हो रहे हैं। आयुष्मान भारत महात्मा गांधी राजस्थान स्वास्थ्य बीमा योजना के नवी नवीन चरण के बारे में निम्नलिखित में से कथनों को पढ़िए और बताइए कि कौन सा सही है। इसके अंतर्गत बताया गया है कि योजना में 1.10 करोड़ परिवार को सुरक्षा प्रदान होगी, बिल्कुल करेक्ट है। उपचार के लिए उपलब्ध पैकेज को बढ़ाकर पंद्रह सौ छिहत्तर कर दिया गया है, पिचहत्तर दिया हुआ ये गलत है, तो ध्यान रखिएगा अभी 1579 इसको ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका सही उत्तर होने वाला है, तो केवल एक जो है इसमें सत्य है, फिर से रिपीट होगा, इसके बारे में ध्यान रखिएगा क्योंकि योजना से प्रश्न पूछा गया है। इस प्रकार मैंने महत्वपूर्ण 25 क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम के डिस्कस किया। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगा, अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you, thanks for watching. जय हिंद, जय भारत दोस्तों।